दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों TGT PGT कला विषय के महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला में इस वीडियो में प्रस्तुत है भित्ति चित्रण की परंपराओं से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का वन लाइनर REVISION NOTES। इसमें हम भित्ति चित्र की प्रमुख तकनीक, प्रविधियां और शैलियां जैसे फ्रेस्को सेक्को, अजंता फ्रेस्को और जयपुर फ्रेस्को से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। ये प्रश्न आपके आगामी परीक्षाओं जैसे TGT PGT, LT grade, government inter college प्रवक्ता, government degree college assistant professor और NET JRF आदि परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं कला के अंतर्गत भित्ति चित्रण की परंपराओं से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का वन लाइनर REVISION NOTES। दोस्तों इस वीडियो का पहला प्रश्न है, भित्ति चित्र किस भाषा से उत्पन्न शब्द है? तो याद रखिएगा, भित्ति चित्र अंग्रेजी भाषा से उत्पन्न शब्द है, इसका इंग्लिश म्यूरल होता है। तो याद रखिएगा, भित्ति चित्र जिसको इंग्लिश में म्यूरल कहते हैं, ये अंग्रेजी भाषा से उत्पन्न शब्द है। अगला प्रश्न है, भित्ति चित्र कहाँ मिलते हैं? तो ये खजुराहो से मिलते हैं। भित्ति चित्रण किया जाता है कहाँ पर? तो जैसा कि इसके नाम से स्पष्ट है, आप जान लीजिए कि भित्ति चित्रण भित्ति धरातल पर किया जाता है, यानी ये वॉल पेंटिंग के रूप में होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सित्तनवासल, बाघ और माता नचेरी प्रसिद्ध हैं किसके लिए? तो दोस्तों ये सभी भित्ति चित्र के लिए प्रसिद्ध हैं। अगला प्रश्न है, होरियोंजी मंदिर के भित्ति चित्र हैं कब के? तो आपको समय काल बताना है। होरियोंजी मंदिर के भित्ति चित्र ये 8वीं शताब्दी के भित्ति चित्र हैं। अगला प्रश्न है, गियोटो प्रसिद्ध हैं किसके रूप में? तो याद रखिएगा, आप जान लीजिए दोस्तों, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है कि गियोटो जो हैं ये भित्ति चित्रकार के रूप में प्रसिद्ध हैं। अगला प्रश्न है, शिव जातक के अंतिम दृश्य में साधु के रूप में कौन चित्रित है? तो याद रखिएगा, अग्नि और इंद्र। दोस्तों शिव जातक के अंतिम दृश्य में साधु के रूप में अग्नि और इंद्र का चित्रण किया गया है। अगला प्रश्न है, गुफा मानव के लोग भित्ति के लिए करते थे किन रंगों का प्रयोग? आपको बताना है कि गुफा मानव के लोग भित्ति चित्रण के लिए किन रंगों का प्रयोग करते थे? तो ये खनिज के रंगों का प्रयोग करते थे गुफा मानव के लोग भित्ति चित्रण के लिए। अगला प्रश्न है, एलोरा की 32वीं गुफा जानी जाती है किसके नाम से? तो याद रखिएगा, एलोरा की 32वीं गुफा इंद्र सभा के नाम से जानी जाती है।
अगला प्रश्न है, एलोरा की गुफाओं का अन्य नाम क्या है? तो उत्तर है वेरूल। दोस्तों, एलोरा की गुफाओं को वेरूल भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, वेरूल नाम से जाने जाने वाली गुफा कौन सी है? तो याद रखिएगा, एलोरा की गुफा को वेरूल के अन्य नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, एलोरा की गुफाएं किसने बनाई थीं? तो राष्ट्रकूट राजाओं ने दोस्तों एलोरा की गुफाएं बनवाई थीं। अगला प्रश्न है, एलोरा में इंद्र सभा के नाम से किस गुफा को जाना जाता है? तो याद रखिएगा, गुफा नंबर 32 यानी गुफा संख्या 32 को एलोरा में इंद्र सभा के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, एलोरा में कुल कितनी गुफाएं हैं? तो ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, एलोरा में कुल 34 गुफाएं हैं, याद रखिएगा। और एलोरा में गुफा मंदिर कितने हैं? तो उत्तर है, एलोरा में कुल 34 गुफा मंदिर हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, एलोरा में गुफाएं और शैलकृत मंदिर हैं किस धर्म के मतानुयायियों के? तो याद रखिएगा, एलोरा में जो गुफाएं और शैलकृत मंदिर हैं वो हिंदुओं, बौद्धों और जैन, ये तीनों धर्मों से संबंधित हैं एलोरा की गुफाएं और मंदिर। अगला प्रश्न है दोस्तों, एलोरा गुफाएं कहाँ स्थित हैं? राज्य पूछा गया है, तो उत्तर है एलोरा गुफाएं महाराष्ट्र में स्थित हैं। अगला प्रश्न है, एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण एक राष्ट्रकूट नरेश ने कराया था, उस नरेश का नाम क्या था? तो याद रखिएगा, कृष्णराज प्रथम, ये राष्ट्रकूट नरेश, इन्होंने कैलाश मंदिर जो एलोरा का प्रसिद्ध कैलाश मंदिर है इसका निर्माण कराया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, एलोरा की गुफाएं संबंधित थी किस काल से? तो उत्तर है एलोरा की गुफाएं राष्ट्रकूट काल से संबंधित हैं। अगला प्रश्न है, एलोरा गुफा कला को विकसित किया था किसने? तो उत्तर है राष्ट्रकूट साम्राज्य ने। और एलोरा किसके लिए प्रसिद्ध है? तो उत्तर है एलोरा मूर्ति के लिए प्रसिद्ध है और यहीं पर प्रसिद्ध कैलाश मंदिर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हिंदू कला के उत्तम उदाहरण सुरक्षित हैं कहाँ पर? तो उत्तर है एलोरा मूर्तिकला में हिंदू कला के उत्तम उदाहरण सुरक्षित हैं। अगला प्रश्न है, एलोरा की प्रसिद्धि का कारण क्या है? तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, एलोरा की प्रसिद्धि का कारण यहाँ पर बना हुआ विश्व प्रसिद्ध कैलाश मंदिर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कैलाश मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ये एलोरा प्राचीन गुफा में स्थित है। और एलोरा का प्रमुख मंदिर कौन सा है, ये प्रश्न पूछा गया है। तो याद रखिएगा, एलोरा का प्रमुख मंदिर जो है ये कैलाश मंदिर है। अगला प्रश्न है, एलोरा की जान किसे कहते हैं? तो एलोरा की जान ये कैलाश का मंदिर है। कैलाश मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो एलोरा गुफा नंबर 16 में कैलाश मंदिर स्थित है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, एलोरा की प्रसिद्ध गुफा कैलाश मंदिर से उपलब्ध भित्ति चित्रों ने नई प्रेरणा दी है किसको? तो उत्तर है दक्कन शैली को। दोस्तों, दक्कन भित्ति चित्रों की शैली को कैलाश मंदिर से उपलब्ध भित्ति चित्रों ने नई प्रेरणा दी है। अगला प्रश्न है, कैलाश मंदिर के मध्य स्थापित है क्या? तो याद रखिएगा, कैलाश मंदिर जो है ये शिव मंदिर है और यहाँ पर शिवलिंग स्थापित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, ब्रह्मा, विष्णु और महेश की मूर्तिकला स्थापत्य अवस्थित है कहाँ पर? तो ब्रह्मा, विष्णु और महेश की मूर्ति वाला स्थापत्य एलिफेंटा गुफा में अवस्थित है। एलिफेंटा कहाँ पर है? तो याद रखिएगा, एलिफेंटा रायगढ़ में है। एलिफेंटा गुफा कहाँ पर स्थित है? तो ये महाराष्ट्र में है। और एलिफेंटा गुफाएं घिरी हुई हैं कहाँ से? तो दोस्तों, एलिफेंटा गुफाएं समुद्र से घिरी हुई हैं। एलिफेंटा किसके लिए प्रसिद्ध है? ये अगला प्रश्न था। तो जान लीजिए दोस्तों, एलिफेंटा ये मूर्तियों के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है, एलिफेंटा में मूर्तियों का निर्माण अधिक है किसका? तो एलिफेंटा में शिव की मूर्तियों का निर्माण अधिक किया गया है। अगला प्रश्न देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है कि भारत के एक ऐसे प्रसिद्ध गुफा जहां एक भी भित्ति चित्र उपलब्ध नहीं है, तो याद रखिएगा ये है एलिफेंटा की गुफा और ये भारत के प्रसिद्ध गुफाओं में है जहां एक भी भित्ति चित्र उपलब्ध नहीं है। एलिफेंटा प्रसिद्ध है किसके लिए? तो ब्रह्मा, विष्णु, महेश की त्रिमूर्ति के लिए एलिफेंटा गुफा प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है दोस्तों, एलिफेंटा जिस टापू पर स्थित है उसे जाना जाता है किस नाम से? तो उत्तर है धारापुरी के नाम से जाना जाता है एलिफेंटा जिस टापू पर स्थित है। अगला प्रश्न देखिए, ये प्रश्न बार-बार पूछा गया है कि प्रसिद्ध मूर्तिशिल्प त्रिमूर्ति कहाँ पर स्थित है? तो ये एलिफेंटा में स्थित है। और एलिफेंटा गुफाएं जो महाराष्ट्र में हैं, इनको लगभग किस सदी में बनाया गया था? तो उत्तर है एलिफेंटा गुफाएं महाराष्ट्र में जो हैं, इनका निर्माण पाँचवीं से आठवीं शताब्दी ईस्वी के दौरान हुआ था। अगला प्रश्न है, विख्यात महेश मूर्ति राक कट मूर्ति है कहाँ पर? तो ये एलिफेंटा में है। बाघ गुफाएं कहाँ पर स्थित हैं? दोस्तों ये बाघ गुफाएं धार जनपद मध्य प्रदेश में स्थित है। बाघ की गुफाएं स्थित हैं कहाँ पर? तो ये मध्य प्रदेश में है। और बाघ गुफाओं का पुराना नाम क्या है? तो आप जान लीजिए कलायन। दोस्तों बाघ गुफाओं जो मध्य प्रदेश के मध्य प्रदेश में धार जनपद में स्थित हैं, इनका पुराना नाम कलायन है। अगला प्रश्न है दोस्तों, बाघ में कुल कितनी गुफाएं हैं? तो नौ गुफाएं हैं। वर्तमान में केवल दो गुफाओं में कुछ चित्र प्राप्त हैं।
अगला प्रश्न है दोस्तों, धार जिले में स्थित बाघ गुफा किस प्रदेश में है? तो ये मध्य प्रदेश में है। और बाघ गुफाओं की अवधि क्या है? तो बाघ गुफाएं सातवाहन राजवंश के समय की हैं। बाघ की गुफाएं स्थित हैं कहाँ पर? तो ये विंध्याचल पर्वत श्रेणी पर स्थित हैं बाघ की गुफाएं। अगला प्रश्न है दोस्तों, पंच पांडु के नाम से जाना जाता है किसे? तो बाघ गुफाओं को पंच पांडु के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, गायिकाएं चित्र बाघ गुफा के सामने चित्रित किया गया है, तो किस गुफा के? तो उत्तर है गुफा संख्या चार के सामने गायिकाएं चित्र साम जो है चित्रित किया गया है। बाघ की पांचवी गुफा का नाम क्या है? तो इसका नाम पाठशाला है। और गायक दल या गायिकाएं का भित्ति चित्र ये बाघ चित्रित है कहाँ पर? तो ये गुफा नंबर चार में है। अगला प्रश्न है दोस्तों, बाघ गुफा चित्रों पर किसका प्रभाव है? तो याद रखिएगा बाघ गुफा चित्रों पर अजंता शैली का प्रभाव है। अगला प्रश्न है दोस्तों, बाघ गुफा चित्रों में उपयोग की जाने वाली तकनीक क्या है? तो ये तकनीक है टेम्परा तकनीक। अगला प्रश्न है दोस्तों, असित कुमार हल्दर और नंदलाल बोस ने बाघ गुफाओं की प्रतिलिपियां कब बनाई हैं? तो ये हैं वर्ष 1921 में। अगला प्रश्न है दोस्तों, बाघ गुफा के भित्ति चित्रों को बनाने में कौन सा जो है प्रयोग किया गया है? तो आप जान लीजिए ग्लू रंग चित्रण तकनीक का प्रयोग बाघ गुफा के भित्ति चित्रों को बनाने में किया गया है। अगला प्रश्न है, बाघ की पहली गुफा का क्षेत्रफल कितना है? तो ये तेईस फीट गुणे चौदह फीट है बाघ की पहली गुफा का क्षेत्रफल। और देखिए एक महत्वपूर्ण प्रश्न, बाघ की गुफा चित्रों का सर्वप्रथम परिचय 1818 में पत्रिका के माध्यम से दिया गया था, किसके द्वारा? तो ये थे लेफ्टिनेंट डेंजरफील्ड के द्वारा। दोस्तों बाघ की गुफा चित्रों का सबसे पहले परिचय 1818 में लेफ्टिनेंट डेंजरफील्ड द्वारा एक पत्रिका के माध्यम से दिया गया है। अगला प्रश्न है, बाघ गुफा में रंग महल की गुफा कौन सी है? तो याद रखिएगा बाघ गुफा में चौथी गुफा ये रंग महल की गुफा है। अगला प्रश्न कथन और कारण से संबंधित है। कथन है कि अजंता और बाघ की छतों पर बौद्ध धार्मिक ग्रंथों और जातक कथाओं का चित्रण है और ऐसा इसलिए है कि इन गुफाओं में बौद्ध भिक्षु रहते थे। तो आप जान लीजिए ए गलत है लेकिन आर सही है। अब आइए दोस्तों, अब आइए देख लेते हैं कि महत्वपूर्ण भित्ति चित्र की तकनीक या प्रविधि फ्रेस्को सेक्को से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न को। अगला प्र, पहला प्रश्न है दोस्तों, फ्रेस्को बूनो प्रविधि परिभाषित की जा सकती है किस रूप में? तो किसी भी प्रकार के रंग का ताज़ा भित्ति पर लगाना ब्रूनो प्रविधि या ब्रूनो तकनीक है।
अगला प्रश्न है, फ्रेस्को बोनो पद्धति से चित्र बनते हैं तो दीवार की गीली सतह पर। याद रखिएगा दोस्तों, फ्रेस्को बोनो टेक्निक जो है इससे दीवार की गीली सतह पर चित्र बनाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, ताजी गीली भित्ति पर चित्रण करने की विधा क्या कहलाती है? तो इस विधा को फ्रेस्को बोनो कहते हैं। और एक महत्वपूर्ण प्रश्न, फ्रेस्को सेक्को चित्र में चित्रण के लिए जो भित्ति प्रयोग में लाई जाती है वो कैसी होती है? तो ये शुष्क भित्ति यानी सूखी भित्ति प्रयोग में लाई जाती है फ्रेस्को सेक्को चित्र में। अगला प्रश्न है दोस्तों, फ्रेस्को सेक्को तकनीक भारत की चित्रण शैली से संबंधित है। तो आप जान लीजिए, फ्रेस्को सेक्को तकनीक भारत में अजंता चित्रण शैली इससे संबंधित है। अगला प्रश्न है, फ्रेस्को सेक्को पद्धति से चित्र बनाए गए थे कहाँ पर? तो ये अजंता में। और भित्ति चित्रकारी की तकनीक जो ताज़ा चूने के लेप पर निष्पादित की जाती है उसे क्या कहा जाता है? तो याद रखिएगा फ्रेस्को। दोस्तों, फ्रेस्को भित्ति चित्रण की एक तकनीक है या प्रविधि है जो ताज़ा चूने के लेप पर की जाती है। अगला प्रश्न है, फ्रेस्को का अर्थ क्या होता है? तो ये भित्ति चित्रण की विशेष पद्धति, इसका अर्थ फ्रेस्को का अर्थ होता है। अगला प्रश्न है, फ्रेस्को विधि का प्रयोग किया जाता है किसमें? तो भित्ति चित्रण में। जोगी मारा गुफा कहाँ पर स्थित है आपको बताना है। तो याद रखिएगा दोस्तों, जोगी मारा गुफा ये रामगढ़ पहाड़ी में स्थित है। अगला प्रश्न है, नर्मदा नदी के उद्गम के पास प्रसिद्ध चित्र गुफा स्थित है, तो ये जोगी मारा। दोस्तों जोगी मारा गुफा ये नर्मदा नदी के उद्गम के पास स्थित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, जोगी मारा गुफा में ईसा से पूर्व के चित्र मिलते हैं, तो ये 300 ईसा पूर्व के चित्र जोगी मारा गुफा में मिलते हैं। अगला प्रश्न है, जोगी मारा की गुफा की लंबाई कितनी है? तो ये 10 फीट है जोगी मारा गुफा की लंबाई। जोगी मारा गुफाएं कहाँ पर हैं? तो ये छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, जोगी मारा के चित्र बने हैं तो ये सफ़ेद पृष्ठभूमि पर बनाए गए हैं। जोगी मारा प्रसिद्ध है किसके लिए? तो ये भित्ति चित्रण के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न एक महत्वपूर्ण तथ्य है कि लाल लिली या कुमुदनी के पुष्पों पर एक युगल नृत्य करते हुए चित्र अंकित किया गया है, कहाँ पर? तो ये जोगी मारा में। अगला प्रश्न है, मानव आकृति, मछली, हाथी और नारियल पेड़ के साथ प्राकृतिक दृश्य से जोगी मारा गुफा के चित्रों का हिस्सा नहीं है। तो ये देखिए, नारियल पेड़ के साथ प्राकृतिक दृश्य ये जोगी मारा के चित्रों का हिस्सा नहीं है। इसमें मानव आकृति, मछली और हाथी के चित्र मिलते हैं।
अगला प्रश्न है, अजंता के भित्ति चित्रों से पहले कौन सा भित्ति चित्रण हुआ था? तो ये जोगीमारा गुफा में। दोस्तों, अजंता के भित्ति चित्रों से पहले जो भित्ति चित्रण है ये जोगीमारा गुफा में हुआ था। अगला प्रश्न है, जोगीमारा गुफा के चित्रों की अवधि क्या है? तो याद रखिएगा, अजंता गुफाओं के पहले की है जोगीमारा गुफा चित्रों की अवधि। अगला प्रश्न है, भारतवर्ष में ऐतिहासिक काल के प्राचीनतम भित्ति चित्र कहाँ से प्राप्त होते हैं? तो ये जोगीमारा, जो कि छत्तीसगढ़ में नर्मदा नदी के उद्गम के स्थल के पास स्थित गुफा है, और यहाँ से भारतवर्ष में ऐतिहासिक काल के प्राचीनतम भित्ति चित्र प्राप्त होते हैं। अगला प्रश्न है, भित्ति चित्रण की कला भारत में प्रारंभ हुई थी कहाँ से? तो ये जोगीमारा से हुई थी। अगला प्रश्न है, फ्रेस्को बूनो प्रक्रिया का सही क्रम क्या है? तो याद रखिएगा, अर्रिचियो, ड्राइंग, इंतोनाको और पेंटिंग, ये फ्रेस्को बूनो प्रक्रिया का सही क्रम है। अगला प्रश्न है, कोनते एक रेखाचित्र तकनीक है, इसका आविष्कार कहाँ पर हुआ है? तो ये कोनते रेखाचित्र तकनीक का आविष्कार फ्रांस में हुआ है। अगला प्रश्न कथन कारण से संबंधित है। कथन है कि फ्रेस्को सेक्को की तुलना में फ्रेस्को बूनो में रंग अधिक टिकाऊ होता है, सही है। कारण है कि फ्रेस्को बूनो एक शुष्क प्रक्रिया है, जबकि फ्रेस्को सेक्को सीधे आर्द्र प्लास्टर में पेंट किया जाता है, तो ये गलत है। दोस्तों, उल्टा दिया गया है तर्क। फ्रेस्को बूनो एक गीली प्रक्रिया है, यानी ताजे गीले दीवार पर यह बनाया जाता है भित्ति पर, जबकि फ्रेस्को सेक्को जो है ये सूखे दीवार पर इसका चित्रण किया जाता है। तो ए सही है लेकिन आर गलत है। अगला प्रश्न भी कथन कारण से संबंधित है। कथन है कि फैरोहनिक मिस्र में फ्रेस्को सेक्को का व्यापक रूप से उपयोग नहीं किया जाता था और किंतु रोमानो मिस्र में ऐसा नहीं था। तो ये दोनों ही कथन गलत हैं। दोस्तों, फैरोहनिक मिस्र में फ्रेस्को सेक्को का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता था और रोमानो मिस्र में भी ऐसा था। अब आइए दोस्तों अजंता फ्रेस्को के बारे में जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनको रिवाइज करते हैं। अजंता के चित्रों की चित्रण विधि क्या है? तो उत्तर है फ्रेस्को तकनीक, यानी फ्रेस्को तकनीक ये भित्त चित्रण की एक महत्वपूर्ण प्रविधि है। अजंता की गुफा चित्रों का माध्यम क्या है? तो ये टेम्परा है। अजंता भित्ति चित्र का सर्वोत्तम उदाहरण है किसका? तो ये फ्रेस्को का सर्वोत्तम उदाहरण है अजंता भित्ति चित्र। अगला प्रश्न है, अजंता की चित्रकला का उदाहरण है, तो ये फ्रेस्को का उदाहरण है। और अजंता चित्रकला का माध्यम क्या है? तो फ्रेस्को तकनीक, यानी भित्ति चित्रण तकनीक दोस्तों अजंता चित्रकला का माध्यम है। अगला प्रश्न है, अजंता के भित्ति चित्र निर्मित किए गए हैं, तो ये मिश्रित विधि से। और अजंता के चित्र निर्मित हैं कहाँ पर? तो ये भित्ति पर निर्मित हैं।
अगला प्रश्न है दोस्तों, अजंता की भित्ति चित्रकारी में सतह को तैयार करने में क्या अपनाया गया है? तो उत्तर है चावल की भूसी और गोंद रहित गाय का गोबर। अगला प्रश्न है, देखिए अजंता फैला हुआ है कितने दूरी में? तो ये 600 गज में, जो कि 548.64 मीटर की लंबाई में अजंता का विस्तार है। अगला प्रश्न है, अजंता तीन कलाओं का केंद्र है, ये कलाएँ हैं कौन-कौन सी? स्थापत्य कला, मूर्ति कला और चित्रकला। तो याद रखिएगा, अजंता स्थापत्य कला, मूर्ति कला और चित्रकला, इन तीनों ही कलाओं का केंद्र है। अगला प्रश्न है, एलोरा की गुफाएँ अजंता की गुफाओं से दूर हैं कितना? तो एलोरा की गुफाएँ दोस्तों अजंता से लगभग 104.9 यानी 105 किलोमीटर दूर हैं। अगला प्रश्न है, अजंता में पूर्ण चित्रित गुफाओं की संख्या के विषय में सही क्या है? तो अजंता में पूर्ण चित्रित छह गुफाएँ हैं। अजंता के चित्रकारों ने पीला रंग किससे बनाया था? तो याद रखिएगा ये संखिया से बनाया गया था। और अजंता में क्यूरेट की नियुक्ति कब हुई थी? दोस्तों 1908 में। अजंता में 1908 में क्यूरेट की नियुक्ति हुई थी। अगला प्रश्न है कि महात्मा बुद्ध का गृह त्याग चित्रित है कहाँ पर? तो ये अजंता की गुफा नंबर 16 में महात्मा बुद्ध का गृह त्याग चित्रित है। अप्सरा नामक चित्र अजंता की गुफा में है कहाँ पर? तो ये गुफा नंबर 17 में। और अजंता में राजकीय शोभा यात्रा चित्र है किसमें? तो गुफा संख्या एक में। अगला प्रश्न है दोस्तों, अजंता गुफाएँ प्रकाश में कब आई थीं? तो 1819 में अजंता गुफाएँ प्रकाश में आई थीं। अगला प्रश्न है दोस्तों, ह्वेनसांग, एडवर्ड एलेक्स, रिचर्ड में से अजंता एलोरा की गुफाओं को सबसे पहले किसने देखा था? तो उत्तर है ह्वेनसांग ने। और अगला प्रश्न है कि वह पाश्चात्य कला समीक्षक जिसने अपने लेखों के माध्यम से अजंता भित्ति चित्र के विराट सौंदर्य की सराहना की, तो ये थे E B Havell. E B Havell एक वेस्टर्न जो है आलोचक और समीक्षक थे। इन्होंने अपने लेखों के माध्यम से अजंता भित्ति चित्र के विराट सौंदर्य की सराहना की थी। अगला प्रश्न दोस्तों कथन कारण से संबंधित है। कथन है कि अजंता का स्थल उस समय के शासकों और व्यापारियों के दल ने भगवान बुद्ध को अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए चुना था, ये सही नहीं है। और कारण है कि स्थलाकृत की स्थिति कुछ इस प्रकार थी कि वो भगवान बुद्ध के कतिपय जन्म और दार्शनिक प्रतीकों से मेल खाती थी, तो इसमें केवल कारण यानी ख सही है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, यह सिद्ध है कि अजंता चित्रों में बौद्ध धर्म के दोनों मत निरूपित हैं, हीनयान मत और महायान मत। महायान के दर्शन से संबंधित सही कथन क्या है? तो दोस्तों, महायान मत से संबंधित सही कथन है कि वे बुद्ध की दिव्यता में विश्वास करते थे। वे बुद्ध और बोधिसत्वों के अनुग्रह व सहारे के सभी के मोक्ष की कामना करते थे और वे बुद्ध और बोधिसत्वों की उपास्य मूर्तियों को पूजते थे और उनके दो मुख्य दार्शनिक मत थे, माध्यमिक और योगाचार, और ये सभी बौद्ध धर्म के महायान दर्शन से संबंधित हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, अजंता गुफाओं में एक हजार बुद्ध चित्रित हैं कहाँ पर? गुफा संख्या दो में। अजंता एलोरा की गुफाएं बनकर तैयार हुई थीं कब? तो 1100 वर्ष में अजंता एलोरा की गुफाएं बनकर तैयार हुई थीं। अगला प्रश्न है, अजंता भित्ति चित्रियों की रचना हुई कब? वाकाटक और चालुक्य राजवंश के शासनकाल में अजंता भित्ति चित्रों की रचना हुई थी। अगला प्रश्न है, चित्रकला, मूर्तिकला और वास्तुकला का संगम एक साथ कहाँ पर दिखता है? तो ये अजंता में दिखता है। अजंता गुफाओं का निर्माण कब हुआ था? तो 200 ईस्वी पूर्व से 700 ईस्वी में। दोस्तों 200 ईसा पूर्व से 700 ईस्वी में अजंता गुफाओं का निर्माण हुआ था। अगला प्रश्न है, अजंता की सर्वप्रथम बनी प्रतिलिपियां प्रदर्शित हुई थीं कहाँ पर? तो ये क्रिस्टल पैलेस इंग्लैंड में प्रदर्शित हुई थी अजंता की सर्वप्रथम बनी प्रतिलिपियां। अगला प्रश्न है, 1844 में सर्वप्रथम अजंता के चित्रों की प्रतिलिपियां किसने तैयार की थीं? तो रॉबर्ट गिल ने। और अजंता गुफाओं के भित्ति चित्रों की अनुकृतियां सर्वप्रथम किसके द्वारा बनाई गई थीं? तो ये थे रॉबर्ट गिल। अगला प्रश्न है, अजंता में गुफाएं कौन सी हैं? तो दो प्रकार की गुफाएं हैं, अभ्यारण्य और बिहार में। अगला प्रश्न है दोस्तों, अजंता का श्रेष्ठ कार्य किस समय हुआ था? तो अजंता का जो श्रेष्ठ कार्य है वो गुप्त काल में हुआ था। अजंता की गुफा में फ्रेस्को चित्र को चित्रित किया गया है कब? तो ये गुप्त राजवंश के उत्थान काल में जो भित्ति चित्र है अजंता का उसको चित्रित किया गया है। अजंता की चित्रकला संबंधित है किससे? तो ये सातवाहन और गुप्त काल से संबंधित है। अजंता में परिप्रेक्ष्य का प्रयोग हुआ है किस रूप में? तो काल्पनिक रूप में। और अजंता के समकालीन चित्र मिलते हैं कहाँ पर? दोस्तों अजंता के समकालीन चित्र बाघ गुफा में मिलते हैं। अजंता का चित्र नहीं है तो भगवान महावीर का चित्र अजंता का चित्र नहीं है। अगला प्रश्न है कि अजंता के चित्र संबंधित हैं किससे? तो ये बुद्ध से संबंधित हैं। और अजंता चित्रों का मूल विषय क्या है? तो याद रखिएगा अजंता चित्रों का मूल विषय बुद्ध चरित्र है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, अजंता के चित्र आधारित हैं किस पर? तो ये महात्मा बुद्ध के जीवन पर आधारित है। अगला प्रश्न है, अजंता में बोधिसत्व वाल पेंटिंग बनी है तो गुफा संख्या एक में। और अजंता की गुफा संख्या एक का निर्माण काल क्या है? तो ये सातवीं शताब्दी है। अजंता की वे गुफाएं जिनमें आज भी चित्र मिलते हैं तो वो हैं एक, दो, नौ, दस, सोलह, सत्रह और छः। ये गुफाएं जिनमें आज भी चित्र मिलते हैं। अजंता में सबसे अधिक चित्र हैं, ये सत्रहवीं गुफा में है। और बोधिसत्व पद्मपाणि का चित्र है कहाँ पर? तो याद रखिएगा ये अजंता की गुफा संख्या एक में है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अजंता की गुफा संख्या एक में बना विश्वविख्यात चित्र किसका है? तो ये पद्मपाणि बोधिसत्व का है। और अजंता गुफा संख्या एक का चित्र किसका है? तो ये वज्रपाणि का है। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध बौद्ध भित्ति चित्रकला पद्मपाणि बोधिसत्व स्थित है कहाँ पर? तो ये अजंता गुफाओं में स्थित है। और याद रखिएगा एक प्रश्न कि विश्व प्रसिद्ध पद्मपाणि अवलोकितेश्वर का चित्र अजंता की गुफा संख्या किसमें है? तो ये गुफा संख्या एक में है। पद्मपाणि अव अवलोकितेश्वर का प्रथम अंकन कहाँ पर मिलता है? तो ये भित्ति चित्र में मिलता है। और अजंता चित्रों में प्रसिद्ध चित्र क्या है? तो ये बोधिसत्व पद्मपाणि का चित्र अजंता चित्रों में प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण है कि अजंता की गुफा में लेटे हुए बुद्ध की प्रतिमा महानिर्वाण या महापरिनिर्वाण स्थित है किस गुफा में? तो याद रखिएगा ये 26 नंबर गुफा में अजंता की गुफा में लेटे हुए बुद्ध की प्रतिमा स्थित है। अगला प्रश्न है, अजंता में गुफाएं हैं तो अजंता में कुल 29 गुफाएं हैं और विकल्प में यदि 30 होता है तो इसका उत्तर 30 हो जाएगा कि अजंता में कुल 30 गुफाएं हैं, लेकिन ऐसे 29 गुफाएं हैं। अगला प्रश्न है, अजंता की गुफाएं कहाँ पर हैं? तो अजंता की गुफाएं औरंगाबाद महाराष्ट्र में स्थित हैं। अगला प्रश्न है, छदंत जातक की कथा का वर्णन किसमें है? तो गुफा नंबर 10 में है। छदंत जातक कहानी है किसकी? तो ये हाथी की कहानी है। और दोस्तों अजंता का चित्र माता पुत्र जो कि यशोधरा और राहुल का चित्र है, ये किस गुफा में चित्रित है? तो ये सत्रहवीं गुफा में चित्रित है। अजंता की गुफा संख्या सत्रह में प्रसिद्ध चित्र स्थित है किसका? तो ये माता पुत्र का है। मरती राजकुमारी या मरणासन्न राजकुमारी चित्रित है कहाँ पर? तो ये अजंता की गुफा संख्या सोलह में। भिक्षुक बुद्ध का बुद्ध का प्रसिद्ध चित्र किसमें है? तो ये अजंता की गुफा संख्या सत्रह में चित्रित है। और अजंता की गुफा में हंस जातक चित्रित है, ये गुफा संख्या सत्रह में।
वेशांतर जातक का चित्र अजंता की गुफा में चित्रित है कहाँ पर? तो ये गुफा संख्या सत्रह में है। और आप देखिए मैत्रेय अर्थात भविष्य के बुद्ध का अंकन कहाँ पर है? तो अजंता की गुफा संख्या सत्रह के प्रवेश द्वार के ऊपर मैत्रेय यानी भविष्य के बुद्ध का अंकन है। मार विजय की मूर्ति कहाँ पर है? तो ये गुफा संख्या एक में है। और दोस्तों हीनयान संप्रदाय से संबंधित अजंता की गुफाएं कौन सी हैं? तो याद रखिएगा अजंता की गुफा संख्या आठ से तेरह ये हीनयान संप्रदाय से संबंधित हैं। अगला प्रश्न है गुफा संख्या दस ये अजंता में छदंत जातक से संबंधित हैं। गुफा संख्या सत्रह माता पुत्र से, गुफा संख्या एक पद्मपाणि बोधिसत्व से और गुफा संख्या दो सुनहरे मृग द्वारा धर्मोपदेश से संबंधित है। अगला प्रश्न है अजंता गुफा चित्रों का मुख्य विषय क्या है? तो ये बौद्ध है। और अजंता के चित्रों का विषय आधारित है किस धर्म से? तो ये बौद्ध धर्म से संबंधित है। अगला प्रश्न है दोस्तों अजंता की चित्रकारी या अजंता की चित्रकला वर्णित करती है किसको? तो ये बौद्ध जातक कहानियों को। और अजंता में जातक कथाएं चित्रित हैं कितनी? तो पाँच सौ सैंतालीस जातक कथाएं अजंता में वर्णित हैं। जातक कथाएं क्या हैं? तो ये बुद्ध के पूर्व जन्म की कथाएं जातक कथाएं हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों बुद्ध के पूर्व जन्म पर आधारित कथाएं क्या कहलाती हैं? इनको जातक कथा कहते हैं। और बुद्ध के पूर्व जन्म हेतु प्रयोग किया जाता है किसका? तो ये जातक शब्द का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों जातक कथाएं जो अजंता में हैं ये किसका वर्णन करती हैं? तो ये बुद्ध के जीवन का वर्णन करती हैं। अगला प्रश्न है महात्मा बुद्ध के पूर्व जन्मों जन्मों की काल्पनिक कथाएं संबंधित हैं किससे? तो जातक कथाएं दोस्तों महात्मा बुद्ध के पूर्व जन्म की काल्पनिक कथाएं हैं। अजंता में जुड़े चित्र या मूर्ति नहीं है, तो आप जान लीजिए अजंता में बौद्ध धर्म से जुड़े चित्र और मूर्ति हैं। इसमें जैन, ईसाई और हिंदू धर्म से संबंधित चित्र नहीं हैं। अगला प्रश्न है अजंता की गुफाओं में भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध हैं, तो इसमें उनतीस गुफाएं, पांच चैत्य हैं, फर्ग्यूसन द्वारा दी गई संख्या है। बोधिसत्व अवलोकितेश्वर का चित्र संबंधित है कहाँ से? तो ये अजंता से है। और अजंता की गुफा में कितनी चित्र शैलियाँ हैं? तो इसमें तीन चित्र शैलियाँ हैं अजंता की गुफा में। दोस्तों अजंता प्रस्तर कटाव वास्तुकला संबंधित है किससे? तो ये बौद्ध धर्म से संबंधित है। और यहाँ पर सही सुमेलन करना है। बोधिसत्व पद्मपाणि की पेंटिंग अजंता की गुफा संख्या एक में है। विधुर पंडित जातक पेंटिंग अजंता की गुफा संख्या दो में, वेशांतर जातक पेंटिंग अजंता की गुफा संख्या सत्रह में और चैत्यहाल अजंता की गुफा संख्या उन्नीस में चित्रित है।
अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध चित्रित पैनल जिसमें इंद्र के साथ अप्सराएं और एक किन्नर दंपति चित्रित है, यह अजंता की किस गुफा में है? तो ये सत्रह में है। और अजंता की गुफा में शिव जातक चित्रित किया गया है कहाँ पर? तो ये गुफा संख्या एक और सत्रह में चित्रित किया गया है। अगला प्रश्न कथन और कारण से संबंधित है। कथन है कि अजंता भित्ति चित्र के चित्रकारों ने बुद्ध के जीवन की विभिन्न घटनाओं के चित्रण में अत्यधिक प्रकृतिवाद लाने के लिए वैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य में कार्य किया। कारण है क्योंकि कलाकारों ने शिल्प शास्त्र में निर्धारित धर्म सूत्रों का अनुपालन किया है। तो उत्तर है कि ए और आर दोनों सही हैं। अगला प्रश्न कथन और कारण से है। कथन है कि अजंता की चित्रकला में बुद्ध और बोधिसत्वों का अंकन है, बिल्कुल सही है। कारण है क्योंकि इन्हें बौद्ध चित्रकारों ने चित्रित किया था, ये गलत है। दोस्तों, अजंता की चित्रकला में बुद्ध और बोधिसत्वों का अंकन तो है, इन्हें बौद्ध चित्रकारों ने चित्रित किया था, ये सही नहीं है। अजंता फ्रेस्को के बाद आइए अब जयपुर फ्रेस्को से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न है कि राजस्थानी या जयपुर शैली के भित्ति चित्र बनाए जाते हैं किस पर? तो ये गीली सतह पर बनाए जाते हैं। जयपुरी फ्रेस्को चित्रण वर्तमान में सिखाया जाता है कहाँ पर? तो ये वनस्थली केंद्र पर सिखाया जाता है। और अगला प्रश्न है दोस्तों, जयपुरी फ्रेस्को में निहित दीप्ति रूप यानी चमचमाती सतह के संबंध में सही क्या है? क्योंकि ये अकीक पत्थर से घोटाई करके चमकाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, श्यामलाल, डालूराम, जगन्नाथ, सीताराम में से जयपुर से अलवर आने वाला भित्ति चित्रण का सिद्ध हस्त चित्रकार कौन था? तो ये थे डालूराम। अगला प्रश्न है, यूरोपीय फ्रेस्को चित्रों की तकनीक का प्रभाव भारत की जिस शैली पर पड़ा है वो कौन है? तो ये जयपुर फ्रेस्को शैली है। और आज की वीडियो का आखिरी प्रश्न है कि इटालियन फ्रेस्को पेंटिंग की तकनीक किसके समान है? तो उत्तर है इटालियन फ्रेस्को पेंटिंग तकनीक ये जयपुरी फ्रेस्को के समान है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो TGT PGT कला के महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला में। इसमें आपने भित्ति चित्रण की परंपराओं से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखा जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। नमस्कार।